आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। आज शारदीय नवरात्र की महानवमी है। श्रद्धालुओं द्वारा आज देवी सिद्धिदात्री की विशेष पूजा अर्चना की जा रही है। महानवमी के साथ ही नौ दिनों से चल रहा शारदीय नवरात्र संपन्न हो जाता है। महानवमी पर जगह जगह लगाए गए दुर्गा पंडालों में हवन पूजन, कन्या भोज और भंडारे आयोजित किए जा रहे हैं। वहीं मंदिरों में भी हवन अनुष्ठान हो रहे हैं। साथ ही घरों में भी कन्या भोज कराने की परंपरा है। नवरात्र के अंतिम दिन आज सुबह से ही देवी के दर्शन के लिए श्रद्धालु मंदिरों में पहुंच रहे हैं। शिवपुरी, उमरिया, आगरमालवा, बैतूल, रतलाम और नर्मदापुरम सहित राज्य के अन्य जिलों में नवरात्रि महोत्सव के नौवें दिन आज माता मंदिरों पर श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखी जा रही है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज महानवमी के पावन अवसर पर लोगों को बधाई दी है। श्री मोदी ने आशा व्यक्त की है कि महासिद्धिदात्री सभी के जीवन में संपन्नता और सफलता लाएंगी। वहीं कल विजयादशमी का पर्व परंपरागत धार्मिक विधि विधान के साथ मनाया जाएगा। प्रदेश के कई स्थानों पर रावण दहन किया जाएगा। असत्य पर सत्य की विजय के रूप में मनाए जाने वाले विजयदशमी पर्व पर शस्त्र पूजन के कार्यक्रम भी होंगे। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि युवाओं को स्वयं के व्यवसाय की ओर अग्रसर होना चाहिए। इससे वो स्वयं आर्थिक रूप से मजबूत होंगे, वहीं अन्य बेरोजगारों को भी रोजगार देने में सक्षम होंगे। वर्तमान दौर में उत्पादन इकाई स्थापित कर बाजार की प्रतिस्पर्धा में शामिल होना साहस का कार्य है। श्री तोमर मुरैना जिले के पिपरसेवा औद्योगिक क्षेत्र नव स्थापित पानी टंकी उत्पादन करने वाली निजी इकाई का लोकार्पण करने आए हुए थे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के स्टार्टअप योजना से लाभ ले रहे युवा उद्योगपतियों के कारण भारत कृषि के साथ साथ अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूती से आगे बढ़ा रहा है। आज प्रत्येक युवा को स्वयं के कार्य से रोजगार विकसित कर नई पीढ़ी का मार्गदर्शन करना चाहिए। केंद्र सरकार ने अगले 500 दिनों में पच्चीस हजार नए दूरसंचार टावर लगाने के लिए छत्तीस हजार करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने नईदिल्ली में राज्यों के सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रियों के डिजिटल INDIA सम्मेलन के समापन समारोह में कहा है कि टावर स्थल की सूची राज्यों के परामर्श से तैयार कर ली गई है और इसकी आगे की समीक्षा भी की जा सकती है। श्री वैष्णव ने कहा है कि डिजिटल INDIA के लिए देश के प्रत्येक कोने तक इसकी पहुंच महत्वपूर्ण है। श्री वैष्णव ने सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को पीएम गतिशक्ति योजना से तेजी से जुड़ने के लिए बधाई दी। उन्होंने कहा कि दो हजार करोड़ रुपए के पूंजीगत व्यय के लिए राज्यों को विशेष सहायता मंजूर की गई है। श्री वैष्णव ने राज्यों को अपने यहां कारोबार बढ़ाने के लिए अनुकूल नीतियां बनाने को प्रोत्साहित किया।
राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत अब तक दो सौ अट्ठारह करोड़ अस्सी लाख से अधिक कोविड के टीके लगाए जा चुके हैं। कल तीन लाख चौवालीस हजार से अधिक टीके लगाए गए। इस दौरान एक हजार नौ सौ अड़सठ नए मरीजों में कोविड की पुष्टि हुई, जबकि तीन हजार चार सौ इक्यासी लोग स्वस्थ हुए। स्वस्थ होने की दर अट्ठानवे दशमलव सात चार प्रतिशत है। वर्तमान में चौंतीस हजार पांच सौ अट्ठानवे रोगियों का इलाज चल रहा है। अब तक नवासी करोड़ उनसठ लाख से अधिक नमूनों की कोविड की जांच की गई है। कल दो लाख से अधिक नमूनों की जांच की गई। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट मैचों की श्रृंखला का तीसरा और अंतिम मैच आज इंदौर में खेला जाएगा। ये मैच शाम सात बजे से शुरू होगा। इंदौर में करीब ढाई साल बाद अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच होने जा रहा है और इस मैच की सभी टिकटें बिक चुकी हैं। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में भारत दो शून्य की अजेय बढ़त बना चुका है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। उज्जैन में महाकाल लोक परियोजना के लोकार्पण के दौरान 11 अक्टूबर को टीकमगढ़ जिले के सभी मंदिरों में विशेष कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। जनजातीय लोक कला और बोली विकास अकादमी भोपाल द्वारा देवास जिले के ग्राम नेवावर में प्रदक्षिणा की संस्कृति विषय पर एक शोध संगोष्ठी का आयोजन किया जाएगा। बांग्लादेश के सिलहट जिला स्टेडियम में खेले जा रहे महिला ट्वेंटी ट्वेंटी एशिया कप में आज भारत का मुकाबला संयुक्त अरब अमीरात से हो रहा है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।